Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya silai design. फ्रेंड्स, हम लोगों ने इस blouse की हम लोगों ने बाकी जानकारी तो पिछले वीडियो में देख लिया था कि लेंथ कैसे निकालना है और यहाँ पर आर्म होल में झोल आ रहा है तो क्या करना है और गले को कितना इंच किस साइज़ में लेना है, सारा कुछ मैंने आपको पिछले वीडियो में समझा दिया है। अब उसके आगे का पार्ट हम लोग जानने वाले हैं, जैसे कि टक्स को लेके हो गया और बेल्ट को लेके हो गया। तो ऐसी कई सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं, सिर्फ समझेंगे, बाकी यहाँ पर कुछ भी काम नहीं है, सिर्फ समझने का काम है। तो आप बस ध्यान से देखिए और सुनिए, ठीक है। तो जैसे कि हमने यहाँ पर फिटिंग वगैरह सारा कुछ डाल लिया है, आर्म होल कैसे कम झोल आ रहा है तो कैसे क्या करना है वो भी हमने समझ लिया है। अब हम यहाँ पर जैसे बहुत से लोग कहते हैं कि हमें बेल्ट किस साइज़ में कितनी रखनी है, तो किस साइज़ में कितनी रखनी है नहीं, यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि आप किसका blouse बना रहे हो, यानी कि बहुत हैवी साइज़ का blouse बना रहे हो या फिर कम हाइट वाली लेडीज़ का बना रहे हो या हाइट ज़्यादा लेडीज़ का बना रहे हो, तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम blouse के बेल्ट का निशान लगाते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम बहुत ज़्यादा हाइट वाली लेडीज़ का बना रहे हैं और उनका बेल्ट अगर हम कम पे लगा देंगे तो फिर यहाँ पर उनकी बेल्ट जो है ऊपर चढ़ जाएगी और ऊपर चढ़ी चढ़ी फिर बेल्ट अच्छी नहीं लगती। बेल्ट हमारी बेल्ट के रूप में ही रहे तो ही अच्छी लगती है, है ना, तो ही फिटिंग परफेक्ट आती है, मतलब ये है मेरा। अब यहाँ पर जैसे कि आप ज़्यादा हाइट कम हाइट वाली लेडीज़ के लिए बिल्कुल नीचे आप अपनी बेल्ट लगा दोगे तो वो भी देखने में अच्छा नहीं लगेगा और फिटिंग भी अच्छी नहीं आएगी। तो यहाँ पर हमें मतलब साइज़ को ध्यान में रखते हुए उसी साइज़ के हिसाब से यहाँ पर निशान लगाना है। अब जैसे कम हाइट है, बहुत ही कम हाइट है, तो आप यहाँ पर 10 इंच पर पॉइंट लगा सकते हो अपने बेल्ट का। और अगर नॉर्मल हाइट है तो फिर यहाँ पर आप 11 इंच साढ़े ग्यारह इंच कर सकते हो और अगर बहुत ज़्यादा हाइट है तो फिर ग्यारह बारह इंच साढ़े बारह इंच पर पॉइंट लगा सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर हमें पॉइंट देना होता है। जैसे कि ये हम नॉर्मल blouse बना रहे हैं तो हम यहाँ पर 11 इंच पर एक पॉइंट दे देते हैं। अब ये हमने पॉइंट तो किस कैसे पॉइंट देना है ये तो मैंने आपको बता दिया। अब जो भी पॉइंट हमने दिया यहाँ पर, आप कोई भी पॉइंट, आप कोई भी blouse बना रहे हो, ठीक है, ऐसे ही पॉइंट देना है। उसी पॉइंट से हम नीचे की साइड देखेंगे कि कितना हमारा फैब्रिक यहाँ पर बच रहा है। तो जितना भी बच रहा है उसमें से हम एक इंच कम करके इधर साइड निशान लगाते हैं। तो ये हमने यहाँ पर एक इंच कम करके निशान लगा दिया। अब जो पॉइंट ये है और ये वाला पॉइंट, इन दोनों पॉइंटों को ऐसे मिलाते हुए एक हम लाइन खींच देते हैं। ये हमने यहाँ पर लाइन खींच लिया। अब ये लाइन खींचने के बाद यहाँ पर हम हल्की सी ऐसे गोलाई करते हैं। तो हाफ इंच हम नीचे ले जाएंगे और हाफ इंच हम ऊपर चढ़ा देंगे। इस वाली लाइन से हम हाफ इंच यहाँ पर साइड में ऊपर चढ़ाएंगे और यहाँ पर नीचे ले जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर पॉइंट ये अपनी बेल्ट का निशान दिया। अब हम यहाँ से इंची टेप रखेंगे, नीचे की साइड को आएंगे यहाँ पर हम अपने बस्ट पॉइंट का नाप डालते हैं तो मान लो ये हमारा बस्ट पॉइंट है नौ इंच, ठीक है, ये हमने नौ इंच पर निशान लगाया। अब उसी पॉइंट से हम क्या करेंगे, डेढ़ इंच तो ये देखो, यहाँ पर भी बहुत से लोग कहते हैं कि क्या हम हर एक साइज़ में नौ इंच ही लगा देंगे? नहीं जी, हर एक साइज़ में ये हमारा बस्ट पॉइंट चेंज होता है। अगर हम हर एक साइज़ में यही पॉइंट लगा देंगे तो फिर हमारी कटोरी ऊपर नीचे नहीं हो जाएगी। सभी का साइज़ तो एक नहीं रहता है हमारी कटोरी का, सभी के साइज़ का, सभी की कटोरी अलग अलग साइज़ की बनती है ना। तो यहाँ पर जैसे आप बहुत ही कम हाइट वाली लेडीज़ का बना रहे हो तो साढ़े आठ इंच आठ इंच तक पॉइंट लगाइए। और अगर नॉर्मल हाइट है तो फिर नौ इंच, साढ़े नौ इंच तक पॉइंट लगाइए। और अगर बहुत ज़्यादा हाइट है तो फिर आप यहाँ पर दस इंच, साढ़े दस इंच तक पॉइंट लगाइए। और बहुत हैवी साइज़ है तो भी आप दस इंच और साढ़े दस इंच लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर पॉइंट डालना है। जो भी पॉइंट आपने लिया है उसी पॉइंट से हम डेढ़ इंच छोड़ते हुए इस पॉइंट से डेढ़ इंच हम छोड़ेंगे और फिर इधर साइड को एक लाइन खींच देंगे बंद भाग की तरफ को। तो एक टक्स हमारा इधर हो जाएगा और एक टक्स हम यहाँ से नीचे की साइड को डालेंगे, ये भी हम डेढ़ इंच छोड़ते हुए ही डालेंगे। तो ये हमने यहाँ पर डेढ़ इंच छोड़ते हुए ये भी डालना है और एक टक्स इधर डालेंगे जो कि हमारा फिटिंग साइड होगा, तो ये भी हम डेढ़ इंच छोड़ते हुए ही डालेंगे। अब बहुत से लोग हमें कमेंट्स करते हैं कि ये तो ठीक है कि यहाँ से हमने डेढ़ इंच छोड़ा, लेकिन यहाँ से हम कितना ऊपर उठाएंगे, तो यहाँ इस वाले बेल्ट से लगभग हम डेढ़ इंच ऊपर ही रखेंगे अपनी इस वाले पॉइंट को, ठीक है। इस बेल्ट वाले निशान से डेढ़ इंच ऊपर पॉइंट देना है। अब इसके बाद यहाँ पर हम आर्म होल साइड डालेंगे, तो ये भी हम डेढ़ इंच छोड़ते हुए ही टक्स डालेंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर चार टक्स डाल दिया। तो चारों टक्स हमने क्या करा है, डेढ़ डेढ़ इंच छोड़ते हुए यहाँ पर हमने इस पॉइंट से निशान लगाया है। तो ये हो गए हमारे चार टक्स और ये हो गई हमारी बेल्ट। तो आज के इस वीडियो में मैंने आपको क्या समझाया कि हमें बेल्ट कैसे डालनी है और टक्स कैसे लगाना है। और पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था कि हमें लेंथ कैसे लेनी है और अगर हमारे blouse में झोल आ रहा है तो कैसे उसको मैनेज करना है और अगर हमारा गला उतर रहा है तो हमें कितना निशान लगाना है, ठीक है। तो ये दो वीडियो अगर आपने देख लिया है, आपके blouse में कोई भी गलती हो रही है तो I hope कि मैंने आपको सारे प्रॉब्लम्स बता दी है। फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट्स कर देना, बाकी मैं आपको अगले आने वाली वीडियोस में आपको वो भी समझा दूंगी कि किस तरह से क्या करना है। मान लो और भी कोई प्रॉब्लम हो सकती है, मुझे समझ नहीं आ रही है कि मुझे ये चीज़ बतानी चाहिए, तो आप कमेंट्स करोगे तो मुझे समझ आएगा कि हाँ अच्छा ये भी आपको प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे आपको ये भी समझाना चाहिए, है ना। तो चलो कमेंट्स कर दो मुझे नीचे। और हाँ, जैसे कि आप लोग मेरे पास बहुत से लोग कमेंट्स करते रहते हो कि हमें ये बता दीजिए वो बता दीजिए, तो जैसे कि मैं देखो यहाँ पर आपको कुछ समझा देती हूँ, जैसे कि मेरी कोई भी वीडियो चल रही है, ठीक है। जब आप कहते हो कि हमें बिल्कुल शुरू से सीखना है, हमें बेसिक से सीखना है, तो हम कैसे सीखें, तो यहाँ पर जैसे मेरा नाम चल रहा है, ये हम आए यहाँ पर। यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिख रहे होंगे, एक तो होम का, दूसरा वीडियोस, शॉर्ट्स और इसके बाद प्लेलिस्ट्स। तो जो प्लेलिस्ट है, तो यहाँ पर हम प्लेलिस्ट में ऐसे टच करेंगे, यहाँ पर जब हम आ जाएंगे तो यहाँ पर देखो बेसिक सिलाई कोर्स न्यू बैच 2023, लटकन डिज़ाइन, blouse की बेसिक सिलाई कोर्स। तो यहाँ पर जो, जो अलग-अलग वीडियो मैंने लगा के रखी। अब मान लो आपको बेसिक से सिलाई कोर्स करना है, ठीक है, तो इस वाले टच करना है, इस वाले ऑप्शन में, और यहाँ पर आपको कैसे सिलाई सीखनी है, class one, class two, class three, class four, इस तरह से मैंने वीडियो लगा के रखी है। आपको वीडियो ढूंढने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप आराम से वीडियो मतलब सीख जाओगे, सिलाई सीख जाओगे, वीडियो ढूंढ लोगे। तो बहुत से लोग मेरे पास कमेंट्स करते रहते हैं और कमेंट्स करके फिर ये बोलते हैं कि हमें इस वीडियो के आगे का लिंक दे दीजिएगा, इस वीडियो के। तो मैं कितने लोगों को रिप्लाई करूं, कितने लोगों को फिर मैं बार-बार वीडियो की लिंक को मतलब पेस्ट करके फिर उसको आप लोगों को पास पेस्ट करूं, उसको कॉपी करके पेस्ट करूं, फिर ये बहुत ज़्यादा मतलब मेरे लिए ना बहुत ज़्यादा झाम हो जाता है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर प्लेलिस्ट बना दी है, जिससे कि अगर आप जिसको भी सीखना होगा वो आराम से प्लेलिस्ट में जाए और जाने के बाद 1 2 3 4 इस तरह से क्लासेस पड़ी हैं, आप आराम से वहाँ से सीख सकते हो। तो इस तरह से आपको सारी वीडियोज़ मिल जाएंगी। और हाँ, जैसे कि आप लोग बोलते हो कि नया बैच कब से आएगा, नया बैच कब से आएगा, तो बहुत ही जल्द आप लोगों को नया बैच देखने को मिलने वाला है, क्योंकि अभी मेरा थोड़ा सा सेटअप जो है वो बन रहा है, तो लगभग पंद्रह दिन तो लग ही जाएगा। पंद्रह दिन में मेरा सेटअप जैसे ही सेट होता है उसके बाद फिर हम लोग बहुत ही जल्द सामने से हम लोग फिर से नया कोर्स चालू करने वाले हैं और हम लोग फेस टू फेस बात करेंगे और जो भी आपकी प्रॉब्लम्स है वो भी सॉल्व करेंगे, वो भी बिल्कुल फ्री, कोई चार्ज नहीं होगा, बिल्कुल फ्री में मैं आपको फिर से एक नया बैच लेके आने वाली हूँ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो सीखने के लिए नए बैच के लिए तो कमेंट्स कर देना कि आपको नया बैच चाहिए। तो जिससे क्या होगा कि अब आप लोग मेरे साथ जुड़े रहोगे, साथ-साथ में वीडियोस देखोगे, तो फिर आपको ये नहीं लगेगा कि हाँ मतलब बार-बार कमेंट्स नहीं करना पड़ेगा, उसी में कमेंट्स करोगे, अगले अगले दिन ही आपको उसका जवाब भी मिल जाएगा वीडियो के माध्यम से और उसका सॉल्यूशन भी मिल जाएगा। तो I hope आपको मेरी सारी वीडियोस पसंद आती होंगी। अगर आपको आप भी नए बैच के लिए इंटरेस्टेड हो तो कमेंट्स करना, ज़रूर से ज़रूर कमेंट्स करना, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं हम लोग नए वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।